मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. महाराष्ट्र में सियासी संकट लगातार जारी है। शिवसेना पार्टी की नाम और चुनाव चिन्ह को लेकर जिस तरह से सियासत गरमाई हुई है, उसे देखते हुए यहाँ पर लगता है कि एक बार फिर से यहाँ पर एक नया मोड़ देखने को मिलेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले को सुरक्षित कर लिया है। मुख्यमंत्री eknath shinde का गुट है और दूसरी ही तरफ है शिवसेना के ही प्रमुख रहे uddhav thackeray का गुट। आखिरकार यहाँ पर शिवसेना पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह किस पार्टी को सौंपा जाएगा, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए, uddhav thackeray और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis की मुलाकात हुई विधानसभा में, और विधानसभा में दोनों की मुलाकात के दौरान की हंसती मुस्कुराती हुई तस्वीरों ने सियासत तेज कर दी। क्या वाकई में यहाँ पर uddhav thackeray अब BJP की तरफ रुख करना चाहेंगे या फिर उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis उन्हें मना लेंगे? इस पर यहाँ पर एकनाथ शिंदे गुट का क्या कुछ कहना रहा है, ये आपको अहम जानकारी देना चाहेंगे। सबसे पहले दरअसल uddhav thackeray से जब पूछे गए इस मुलाकात को लेकर सवाल, उनका कहना रहा कि पहले खुलापन हुआ करता था मुलाकात में, लेकिन अब वो चीज नजर नहीं आती है। लेकिन वह कहते हैं कि अब कभी भी बंद कमरे में मुलाकात होगी तब की तब देखी जाएगी। लेकिन जब उनसे पूछा गया क्या वह मोदी विरोधी कम हो गए हैं, uddhav thackeray कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ हाय हेलो वाली मुलाकात थी। लेकिन अब यहाँ पर सियासी अटकलें तेज हो गई हैं। क्या गठबंधन वाकई में हो सकता है पूरी की पूरी शिवसेना पार्टी का भारतीय जनता पार्टी के साथ? सवाल यहां पर पूछा गया शिंदे गुट से भी। शिंदे गुट ने क्या कुछ कहा, ये आपको बताना चाहेंगे। दरअसल एकनाथ शिंदे गुट का रिएक्शन काफी ज्यादा शानदार रहा। एकनाथ शिंदे गुट के विधायक संजय शिरसाट ने जवाब दिया जब उनसे पूछा गया कि अगर दोनों एक हो गए तो आपका क्या होगा। संजय शिरसाट का कहना रहा कि हमारी छोड़िए, हमें तो हम तो खुश होंगे, हमें अपनी चिंता नहीं, चिंता तो महाविकास अघाड़ी के नेताओं की होनी चाहिए। महाविकास अघाड़ी के नेताओं के मन के सवाल शिंदे गुट से पूछने के बजाय ये सवाल उनके नेताओं से पूछिए। उनका कहना रहा कि हमारी तो इच्छा यही थी कि पीएम मोदी, uddhav thackeray, devendra fadnavis साथ आ जाएं, अगर होते तो एक बड़ी ताकत बन सकते थे। बाकी मरी हुई पार्टियां जिंदा ही नहीं होती, उनके सुर बद, बदले नहीं होते, साथ होते तो बाला साहेब ठाकरे जी के विचार ज्यादा मजबूती से आगे ले गए होते। इस तरह से उन्होंने अपनी बात रखी। लेकिन वहीं दूसरी ही तरफ उनका कहना रहा, हमें क्या परेशानी होगी, ये चिंता की जरूरत विपक्ष को नहीं है, उन्हें सुबह सुबह शपथ ग्रहण करने का मौका फिर नहीं मिलने वाला। हमारा क्या जाएगा, हमारी शिवसेना हिंदुत्ववादी पार्टी होने के नाते तो BJP के साथ बनी हुई है, uddhav thackeray हमारे साथ आए तो अच्छा ही होगा। यहाँ पर उन्होंने ये बात साफ कह डाली। वहीं दूसरी ही तरफ यहाँ पर शंभुराज देसाई जो शिवसेना के अन्य नेता और कैबिनेट मंत्री हैं, उनका कहना रहा कि अच्छा लगा दोनों को साथ देखा गया। devendra fadnavis और uddhav thackeray को यहाँ पर devendra fadnavis ने uddhav thackeray को लेकर कहा कि देखो अब ये तो चुनाव आयोग ने साफ कर दिया है, shivsena eknath shinde की है, भलाई इसी में है कि आप भी eknath shinde के साथ मिलकर काम करें। तो फिलहाल देखा जाए यहाँ पर ये तमाम बयानबाजी हो रही है। अब यहाँ पर ये देखना दिलचस्प होगा क्या uddhav thackeray को यहाँ पर जिस तरीके से न्योता दिया गया है एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से, क्या वह इसे स्वीकार करेंगे? क्योंकि संजय शिरसाट का कहना साफ तौर पर रहा कि अगर उद्धव साथ में आ जाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी, हमारे लिए चिंता की कोई बात ही नहीं है। uddhav thackeray अगर उनके साथ आते हैं तो बहुत ही शानदार फैसला होने वाला है। फिलहाल यहाँ पर देखा गया कि आखिरकार क्या कुछ नज़ारा देखने को मिल रहा है, लेकिन वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि आखिरकार यहाँ पर uddhav thackeray क्या वाकई में शिंदे गुट के साथ जाना चाहेंगे, उनकी शर्त को मानेंगे BJP के गठ BJP के साथ गठबंधन करने की, या फिर यहाँ पर अलग अपनी पार्टी का नया गठन करते हुए नजर आएंगे जब सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुना देगा। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पर, ये आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।